Hi friends, LT Salim Usmani channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में आपको बताया था एक्सक्रीशन मतलब जो हमारा फिल्ट्रेशन होता है वो कैसे होता है, उन सब चीज़ के बारे में। तो कुछ मेरे स्टूडेंट का इंस्टाग्राम पे मैसेज आया था कि सर जो हम यूरिन या स्टूल पास करते हैं उसका कलर येलो क्यों होता है। तो मैं आपको वो चीज़ आपको बताने वाला हूँ कि यूरिन या स्टूल जब हम पास करते हैं तो उसका कलर येलो क्यों होता है, क्या वजह होती है। जो हम माना अगर लिक्विड जब हम पानी पीते हैं तो वो तो हम ट्रांसपेरेंट कलर का पीते हैं, वो तो कलरलेस होता है। या फिर हमने कोई भी जूस लिया है, मौसम्बी का जूस लिया है, अनार का जूस लिया है, कुछ भी लिया है, लेकिन जो हमारा यूरिन का कलर है वो पिल येलो ही होता है। या हमने खाने में वेजिटेबल्स लिए हैं, मीट लिया है, या कोई और सब्जी ली है, या कोई दाल ली है, बट हमारा जो स्टूल का कलर होता है वो पिल येलो ही क्यों होता है। तो जो पिल येलो कलर है वो क्यों होता है, इस सब इस चीज़ के बारे में आज मैं आपको इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, जैसे जो भी हम जो हमारा लीवर है, लीवर का एक मेटाबॉलिक वेस्ट होता है जिसको हम बिलिरुबिन कहते हैं। बिलिरुबिन क्या होता है, जब हमारा हेमोग्लोबिन, जब हेमोग्लोबिन की जो लाइफ साइकिल होती है नब्बे से एक एक सौ बीस दिन की, जब वो उसका नब्बे से एक सौ बीस दिन का वो दिन मतलब लाइफ साइकिल आरबीसी की पूरी हो जाती है तो वो लीवर के पास जाता है और टूट जाता है, जो दो भागों में टूटता है, हीम और ग्लोबिन। तो जो हीम और ग्लोबिन में जब वो टूटता है तो वहाँ उसके टूटने की वजह से वहाँ पे बिलिरुबिन जनरेट होता है, जिसको हम एक पीले कलर का पदार्थ कहते हैं। जो बिलिरुबिन होता है वो बहुत डार्क पीले कलर का पदार्थ होता है, होता है जो हमारे लीवर से लीवर से सिक्रेशन होकर हमारे गॉल ब्लेडर में आ जाता है, जिसको हम बोलते हैं पित्त की थैली। तो वो पित्त की थैली में वो इकट्ठा हो जाता है और जो हमारा खाना डाइजेशन करने के लिए हेल्प करता है, तो उसी के ज़रिए हम गॉल ब्लेडर में जो हमारा बाइल जूस जिसको हम बोलते हैं वो हमारा इकट्ठा हो जाता है और वो काफ़ी dark yellow कलर का होता है, जिसकी वजह से हमारा फूड में जब बाइल जूस मिल जाता है तो हमारा फूड का जो कलर होता है वो येलो हो जाता है। उसकी वजह से जब यूरिन फिल्ट्रेशन होता है तो यूरिन में कलर हमारा येलो पास होता है। और जब हमारा स्टूल जब हम पास करते हैं, हमारा डाइजेशन का जो प्रोसेस होता है स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन से होने के बाद जो भी हमारा स्टूल का वेस्ट मटेरियल जब हमारा एनएस के द्वारा थ्रो आउट होता है तो वो भी येलो कलर का होता है। तो हमारा यूरिन और हमारा जो स्टूल जो दोनों येलो कलर के आते हैं उसका जो मेन कारण है वो है हमारा लीवर में जब आरबीसी टूटता है तो वहाँ पे हमारा बिलिरुबिन बनता है। बिलिरुबिन हमारा लीवर में बनने के बाद गॉल ब्लेडर के पास आता है और गॉल ब्लेडर उस बिलिरुबिन वाले का जिसको हम बाइल जूस बोलते हैं वो हमारा खाना डाइजेशन करने में हेल्प करता है, इसलिए वो हमारे इंटेस्टाइन में पास आउट करता है। और इंटेस्टाइन में पास आउट होने के बाद वो हमारा जो भी यूरिन है या हमारा स्टूल है उसका कलर हमारा येलो हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इस वजह से हमारा यूरिन या हमारा स्टूल पीला होता है। तो thanks for watching.